Hello traders, welcome to Trendline stocks second of October 2020 को देखिए, एक बहुत ही अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी स्पॉट हुई है INDUSIND बैंक के अंदर। इसने लास्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर देखिए NIFTY का TOP GAINER बन के सबको चौंका दिया है और share में 13% तक की तेजी दिखाई दी है थर्सडे के दिन, यानी कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दिन। अब इंपॉर्टेंट क्या है कि एक ही दिन में इतनी बड़ी तेजी के बाद में क्या अभी भी इसके अंदर कोई पोजीशंस बना सकते हैं, तो वही लेवल्स एंड टारगेट्स मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। और इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए दो साल लगातार जीएनपीए में इंक्रीमेंट के बाद में अब क्या इस स्टॉक के अंदर कोई पॉजिटिविटी दिखाई दे रही है, क्योंकि देखिए बार बार वोडाफोन एंड आइडिया की वजह से जो इनका एक्सपोजर है उनमें, उसकी वजह से ये स्टॉक ठहर जाता था, नीचे की तरफ आ जाता था, लेकिन अब उसके अंदर भी एक ईज आ चुका है, तो वहां से भी काफी अच्छा सपोर्ट मिलता हुआ इन्हें दिखाई दे रहा है। और जिस हिसाब से मैनेजमेंट ने अब स्ट्रेटेजी बनाई है अपनी रिटेल बुक को, यानी कि अपनी रिटेल लोन बुक को इंक्रीज करने के लिए, वो बहुत ही बड़ी कामयाबी होगी इनकी आने वाले टाइम में। एक स्ट्रेटेजी डिफाइन करी है उन्होंने, उसका असर हमें आने वाले क्वार्टर्स के अंदर देखने को मिल सकता है। तो वो सारी चीजें देखिए इन्वॉल्व होती हैं एक बैंक के पूरे प्रोसीजर के अंदर कि उसकी जो आगे की ट्रैजेक्टरी है वो क्या होगी। और देखिए आने वाले टाइम में काफी अच्छी आपको इंप्रूव्ड इनकी बैलेंस शीट देखने को मिल सकती है। बहरहाल यहां पर मैं आपको एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी दिखाने वाला हूं जिसके अंदर आप क्लियर कट अभी भी स्टॉक के अंदर पोजीशंस बनाकर मुनाफा कमा सकते हैं। चलिए सबसे पहले आपको मैं लेके चल रहा हूं थर्सडे के यानी कि कल के स्टैट्स के ऊपर किस तरीके से यहां पर परचेजिंग हुई है, डिलीवरी उठाई गई है और क्या कुछ परसेंटेज हमारे सामने निकल के आई है। INDUSIND बैंक लिमिटेड देखिए यहां पर मैं एनएसई की साइट पर आपको लेके आऊं, फाइव नाइंटी थ्री रुपीस का लास्ट ट्रेडिंग प्राइस साढ़े बारह परसेंट की तेजी के साथ यहां पर दिखा रहा है, जबकि क्लोजिंग हुई है five ninety two point two zero और कल का जो इसका हाई था वो था फाइव नाइंटी सेवन रुपीस तक का। तो काफी अच्छी तेजी इस स्टॉक ने दिखाई है। पंद्रह सौ छियानवे रुपए के लेवल्स इसने हासिल करे थे दो दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को, जो 52 वीक हाई है इसका। और दो सौ पैंतीस रुपए का देखिए इसका 52 वीक लो है जो इसने लगाया था 24 मार्च 2020 को। अब यहां पर आती है सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस की बात करेंगे। देखिए ऑलमोस्ट पांच करोड़ शेयर्स के अंदर यहां पर क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जबकि पैंसठ लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर डिलीवरी उठाई गई है पांच करोड़ में से। तो तेरह परसेंट के आसपास यहां पर आपको दिखाई देगी परसेंटेज ऑफ डिलीवरी, जो कि देखिए एक मार्केबल परसेंटेज नहीं है, यानी कि डिलीवरी परसेंटेज काफी कम है। तो चलिए आपको मैं अब लेके चलता हूं चार्ट्स के ऊपर, थोड़ा सा चार्ट के ऊपर देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस जो मैंने लगाए हैं उनको मैं एक बार हाइड कर देता हूं और आप इसका चार्ट देखिए मार्च से। मार्च से आपको पता चलेगा किस तरीके से यहां पर इसने परफॉर्म करके दिखाया है। अब यहां पर देखिए इसने 52 वीक लो जो इसने लगाया था दो सौ पैंतीस रुपए का, उसके बाद देखिए काफी लंबे टाइम तक इसने कोई भी बड़ा मूव नहीं दिखाया है। बहुत धीरे धीरे ये स्टॉक राइज हुआ क्योंकि सीरीज ऑफ बैड न्यूज इनके लिए आई। वोडाफोन आइडिया जैसी कंपनीज में इनका जो एक्सपोजर था, येस बैंक को लेके जो खबरें आई थी, उन सारी चीजों ने इस स्टॉक को कभी बढ़ने नहीं दिया। और देखिए प्राइवेट सेक्टर के अंदर INDUSIND बैंक एक बहुत ही ज्यादा वैल्यूएबल स्टॉक होता है, बहुत अच्छा बिजनेस इनका है। एंड यहां पर जो परफॉर्मेंस अगर पास्ट की अगर आप देखेंगे उसके हिसाब से इस स्टॉक के ऊपर डाउट करना एक बहुत बड़ी गलती देखी जाती थी। लेकिन जिस हिसाब से इस स्टॉक ने देखिए पिछले कुछ महीनों में यहां पर हमें कामकाज करके दिखाया है, वो बहुत ही ज्यादा क्वेश्चनेबल है कि क्या इस स्टॉक के अंदर अब हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। बहुत लंबा टाइम पांच से छह महीने का एक कंसोलिडेशन मोड आप कह सकते हैं, एक रेंज बाउंड इस स्टॉक ने कामकाज करके दिखाया है। लेकिन देखिए फिर यहां पर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त के बाद में इसने जो ब्रेकआउट दिखाया वो स्टॉक पहुंचा सात सौ रुपए से ऊपर के लेवल पे। सात सौ रुपए के ऊपर के लेवल पे वो निकला है और बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर पांच से छह दिन की इसने मूव दिखाई उस दौरान। और अब वापस से अगर मैं आपको बात करूं तो देखिए ये स्टॉक एक दिन के अंदर तेरह परसेंट राइज हो जाता है इस बुलिश कैंडल के ऊपर अगर आप निगाह डालेंगे तो। अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार बीस के बाद ये सबसे बड़ा मूव माना जा रहा है विद वॉल्यूम्स, हाई वॉल्यूम्स इसने यहां पर कल क्रिएट करे हैं। ये आप देखेंगे अगर पिछले एवरेज वॉल्यूम्स देखेंगे उसके कंपैरिजन में तो दोनों ही सिग्नल देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है यहां पर कि देखिए ऑलरेडी एक एग्जिस्टिंग एस्टेब्लिश सपोर्ट के पास ही इसने अभी कुछ दिन पहले सपोर्ट लिया और वहां से बाउंस बैक होता हुआ नजर आया है। यानी कि अभी जो इसका सपोर्ट है वो तीन सौ अस्सी रुपए के आसपास का सपोर्ट लाइन को इसने रेस्पेक्ट दी है और वापस से ये अपने रिट्रेस मोड में पहुंच चुका है, यानी कि यहां से काफी अच्छी इसने रिकवरी दिखाई है। इसके बावजूद कि देखिए एक दिन में इसमें तेरह परसेंट की तेजी है। यहां पर आरएसआई की अगर मैं वैल्यू आपको दिखाऊं, आरएसआई की पोजीशंस अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए बहुत ही हाई मोमेंटम में नजर आ रहा है, 56 पॉइंट्स के ऊपर यहां पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड जो इसकी डायरेक्शन है वो अभी भी ऊपर की तरफ बनी हुई है, यानी कि मोमेंटम हाई गेन करता हुआ ये स्टॉक नजर आ रहा है। मेरे हिसाब से इस स्टॉक के अंदर डेफिनेटली बाय पोजीशन यहां से बनती है इन करंट लेवल से, जिसके अंदर आपको टारगेट रखना होगा इसका प्रीवियस रेजिस्टेंस या प्रीवियस रेजिस्टेंस जो कि है छह सौ चालीस रुपए पर। छह सौ चालीस रुपए का आप टारगेट इसके अंदर बिल्कुल बना सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस रहेगा पांच सौ साठ रुपए का। पांच सौ साठ रुपए का स्टॉप लॉस करंट प्राइस से बाय करें, सीएमपी पर बाय कर सकते हैं। मार्केट खुलेगा जब नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में और 640 का टारगेट आपको यहां से मिलता हुआ नजर आ सकता है, जिस हिसाब से यहां पोजीशंस बनाई गई हैं या फिर दिखाई दे रही हैं। देखिए ये सारी सेटिंग मैंने लगाई है इंट्राडे चार्ट यानी कि वन डे की सेटिंग पर। अब मैं आपको वीकली कैंडल्स भी दिखाना चाहूंगा। वीकली चार्ट्स के ऊपर आरएसआई यहां पर भी देखिए एक पॉजिटिव इंडिकेशन देता हुआ आपको दिखाई देगा।
इस वक्त जो पोजीशन है वो है 48 पॉइंट्स के आसपास एंड डायरेक्शन यहाँ पर भी अपवर्ड ही दिखाई दे रही है। शुरुआत हुई है बहुत ही शानदार ग्रीन कलर में यहाँ पर आपको एक कैंडल दिखाई देगी। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि देखिए यहाँ पर जब लंबी अवधि का हम लोग चार्ट देख रहे हैं तो वहाँ पर भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन मिलता हुआ दिखाई दे रहा है आरएसआई के हिसाब से। देखें और मंथली कैंडल के ऊपर भी अगर हम इसको चेकआउट करते हैं तो यहाँ पर भी देखिए ये स्टॉक जो है इसका आरएसआई एक पॉजिटिव इंडिकेशन आपको देता हुआ दिखाई देगा। अभी अपने अंडर वैल्यूड जोन से ऊपर की तरफ आ रहा है ये और आरएसआई यहाँ पर भी एक पॉजिटिव इंडिकेशन आपको देता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि मध्यम अवधि पर और मध्यम से लंबी अवधि का अगर हम इसके चार्ट को और अब मध्यम से लंबी अवधि पर भी अगर हम इसके चार्ट्स को देखते हैं तो यहाँ पर एक पॉजिटिव बायस ही बना हुआ नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली आप इसके अंदर एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। और एक आर्टिकल के ऊपर आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज दिखाना चाहूँगा। तो देखिए 1 अक्टूबर 2020 का आर्टिकल है, यानी कि कल का आर्टिकल है। यहाँ पर मैं इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं कि IndusInd Bank has seen a steady rise in gross non performing assets यानी कि GNPA ratio for the past two years to 2.5%, mainly due to high corporate NPAs and lately in the commercial vehicles MFI यानी कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस। पिछले दो साल से इनका जो जीएनपी है वो 2.5% पर पहुंच गया है और एक स्टडी राइज यहां पर देखने को मिला है। उसका कारण था इनके जो कॉर्पोरेट एनपीएस थे वो बढ़ गए थे एंड कमर्शियल व्हीकल्स का आपको पता ही है क्या बुरी हालत हुई है पिछले कुछ सालों के दौरान कमर्शियल व्हीकल सेक्टर के अंदर, जिसकी वजह से यहां पर इनके जहां पर देखिए जीएनपीए में एक राइज देखने को मिला था। अब यहां पर बात हो रही है देखिए माइक्रो फाइनेंस कलेक्शंस की। अब देखिए यहां पर बात हो रही है एमएफआई यानी कि माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन के कलेक्शंस में जो बेसिकली 80% थे जुलाई 2020 में और स्लिप होकर 70% रह जाते हैं अगस्त 2020 के अंदर due to interim lockdowns, but now have recovered to 80%, यानी कि वापस से अब रिकवर होते हुए दिखाई दे रहे हैं सितंबर मंथ के अंदर 80% तक पहुंच गए हैं। यह है इसका पॉजिटिव रैशनल है जिसकी वजह से यहां पर एक्सपर्ट्स भी और जो टेक्निकल व्यू है वो भी एक पॉजिटिव बायस देता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर क्या दी गई है कि इनकी लोन बुक के अंदर CV commercial vehicle, personal loan, loan against property and MFI का जो योगदान है वो बहुत बड़ा है, जिसकी वजह से इनको जो रीस्ट्रक्चरिंग करनी पड़ेगी वो भी काफी ज्यादा बड़ी करनी पड़ेगी, यानी कि एनपीए फॉर्मेशन जो है वो भी काफी ज्यादा हो सकता है according to analyst at MK Global Financial Services. तो देखिए ये सारी चीजें बेसिकली यही चीज इंडिकेट कर रही हैं कि अभी आपको बहुत लंबे टर्म के लिए तो यहाँ पर कोई पोजीशंस नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि ये जो अभी अपमूव आया है हो सकता है किसी पॉइंट पर आके ये रेस्ट्रिक्ट हो जाए और नीचे की तरफ वापस से आ जाए। तो एटलीस्ट हर क्वार्टर के बाद में आपको ये स्टॉक रिव्यू करना चाहिए और इन बिटवीन मीनवाइल अगर आपको कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है ट्रेडिंग की तो डेफिनेटली ऐसे मूव को आपको बिल्कुल अवेल करना चाहिए। तो ये वीडियो था देखिए INDUSIND BANK के ऊपर, जहां पर एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी स्पॉट हुई और वो मैंने आपको यहां पर बताई है विद लेवल्स एंड टारगेट्स। उनको आप बिल्कुल देख सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं और प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। डिसिप्लिन के साथ आपको ट्रेड लेना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। देखिए इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन को आप कैसे देखते हैं प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक और शेयर भी जरूर करें। मैं मिलूंगा आपसे एक नई वीडियो में नए स्टॉक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।